हाय एवरीवन, आज मैं बैगन तवा फ्राई बनाने जा रही हूँ। इसे बंगाली में बैगन भाजा बोलते हैं, वो लोग बहुत ज़्यादा बनाते हैं इसे। और यहाँ पर बैगन ले ली हूँ मैं, अच्छे से धो ली हूँ। तो आइए इसे काट लेते हैं। तो इसके स्लाइसेस को ना ही ज़्यादा मोटा काटना है और एकदम पतला भी नहीं काटना है, तो मीडियम काटना है। देखिए जिस तरीके से मैं काट रही हूँ वैसे ही काटना है। और ये बहुत कम तेल में, कम मसाले में बन के रेडी हो जाती है और बहुत टेस्टी लगती है, चाहे गर्मा गर्म चावल के साथ खाइए या फिर रोटी के साथ खाइए। तो देखिए इस तरीके से काट करके मैं तैयार कर ली हूँ और इसे एक बार और धो लूँगी मैं। यहाँ पर मैं पाउडर वाले मसाले ले रही हूँ, आधी आधी चम्मच हल्दी पाउडर है, मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और यहाँ पर गरम मसाला और अमचूर पाउडर और यहाँ पर मैं स्वाद के अनुसार नमक भी डाल दी हूँ और आधा चम्मच जितना ही बेसन भी ली हूँ और अदरक और लहसुन का पेस्ट है एक चम्मच जितना। अब सबको ऐसे ही सूखा हमको मिक्स कर लेना है। यहाँ पानी नहीं डाल रही हूँ, आप चाहे तो डाल सकते हैं। तो देखिए ऐसे ही सारे को मिक्स कर ले रही हूँ मैं। तो ये अच्छे से मिक्स हो गई है और जो अब बैगन जो हम काट के रखे हैं ना, उसको ऐसे देखिए लगा देंगे। और बैगन अभी थोड़ा गीला है तो इसलिए मैं इस मसाले में मैं पानी नहीं डाली हूँ। तो देखिए अच्छे से कोट हो गई है। इस तरीके से कोट कर लेंगे सारे में, जितने भी स्लाइसेस मैंने काटी है ना, सब में ऐसे हमको देखिए लगा लेना है और इसे पाँच मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देना है ताकि सारे मसाले इसमें अच्छे से बैगन के अंदर तक घुस जाए। और ये देखिए यहाँ मैं तेल डाल रही हूँ, तवा मेरा गर्म हो चुका था। तो यहाँ पर देखिए मैं स्लाइसेस को डाल रही हूँ, अच्छे से मसाले भी कोट हो गई है। तो यहाँ पर सारे को डाल दूँगी मैं और इसे अलट पलट करके हमको फ्राई कर लेना है। मीडियम और स्लो आंच पे ही इसे हमको फ्राई करना है और एकदम तेज़ में करेंगे तो ये जल जाएगी। तो देखिए इस तरीके से सारे को मैं पलटा रही हूँ। थोड़ी थोड़ी देर में हमको ऐसे अलट पलट करते ही रहना है। देखिए इस तरीके से Baigan fry बहुत अच्छी लगती है, गर्मा गर्म चावल के साथ, रोटी के साथ बहुत अच्छी लगती है। देखिए इस तरीके से पलटा रही हूँ मैं। तो बस ऐसे ही एक दो बार अलट पलट करके हम पकाएंगे और ये जल्दी से पक जाती है। इसे पकने में भी टाइम नहीं लगती है। Baigan fry बहुत अच्छी लगती है और बंगालियों में तो ये ज़रूर से बनती है, बैगन भाजा बोलते हैं उन लोग इसे। तो देखिए इस तरीके से बस अब ये थोड़ी सी और बस ये हो गई। देखिए बिल्कुल ये परफेक्ट फ्राई हो चुकी है। अब मैं इसे एक प्लेट में निकाल लूँगी। बस अब इसे देखिए निकाल रही हूँ मैं।
तो अब तक वीडियो अच्छी लग रही है आप लोगों को तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। और मेरी वीडियो पे आप हमेशा आते हैं और मेरे चैनल को आज तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा। नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ उसकी जानकारी सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो आज के लिए इतना ही, जल्द मिलती हूँ एक नई वीडियो में एक टेस्टी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।